Hello everyone, most welcome all of you in medical pulse NEET channel. तो एवरीवन टुडे हम लोग डिस्कस करेंगे UP BSc nursing UP BSc nursing entrance exam 2024 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट biology क्वेश्चंस के बारे में। तो हम लोग जैसे कि इसके पा, पार्ट फर्स्ट को जो है प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर लिए थे, पार्ट सेकंड को जो है टुडे डिस्कस करेंगे। तो हमने जो है सेवेंटी वन जो सेवेंटी वन क्वेश्चन था यहाँ तक जो हमने कर लिया था, आज जो है सेवेंटी टू क्वेश्चन से हम लोग वीडियो स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे जो seventy two question put up किया गया है, पूछा है कि धात्विक प्रदूषण से होने वाले रोग मिनमाटा तथा इटाई टाई क्रमशः निम्न धातुओं से होते हैं। जो धात्विक प्रदूषण हो, हो प्रदूषण से जो रोग होते हैं मिनमाटा तथा इटाई टाई जो है वह किन धातुओं से होते हैं, यही पूछा है। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो है एच जी तथा सी डी, तो एच जी जो है मरकरी है, H G mercury and C D जो है वह कैडमियम है, कैडमियम कैडमियम है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है मरकरी तथा कैडमियम, सेकेंड है लेड तथा निकिल, एंड थर्ड है कैडमियम तथा कॉपर, एंड फोर्थ है मरकरी तथा आर्सेनिक। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, जो मरकरी तथा कैडमियम है, इसी के कारण जो है मिनमाटा तथा इटाई टाई रोग जो है होते हैं। अगला क्वेश्चन है, चींटी और रुबिएसी कुल के सदस्यों के बीच साहचर्य कहलाता है। जो चींटी और रुबिएसी कुल के मतलब जो मेंबर्स हैं उनके बीच जो साहचर्य रिलेशनशिप होता है वह क्या कहलाता है। फर्स्ट है आर्निथोफिली, सेकेंड है एंटोमोफिली, एंड थर्ड है मिर्मिकोफिली, लास्ट है एनेमोफिली। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला मिर्मिकोफिली, इसे जो है मिर्मिकोफिली कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, एक मूल का उत्पाद नहीं है। यहाँ पे पूछा है कि मूल का मतलब होता है रूट, हिंदी में जो मूल को मतलब जड़ को जो है मूल कहते हैं और इंग्लिश में जो है रूट कहते हैं। तो यहाँ पे अगर आप मूल ना समझ पाए तो आपको रूट से समझ आ जा रहा होगा। तो यहाँ पे पूछा कि एक मूल का उत्पाद नहीं है। फर्स्ट है चुकंदर, सेकंड है मूली, थर्ड है गाजर, फोर्थ है आलू। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला, जो आलू है पोटैटो, जो पोटैटो है वह जो है स्टेम, स्टेम का मॉडिफाइड फॉर्म होता है, मॉडि मॉडिफाइड फॉर्म होता है। फॉर्म का मतलब रूपांतरण जो है मॉडिफाइड फॉर्म होता है, रूप होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने पौधों का प्राकृतिक वर्गीकरण प्रस्तुत किया? नेचुरल नेचुरल क्लासिफिकेशन कौन से साइंटिस्ट ने दिया था, यही पूछा है यहाँ पे। जो प्लांट का नेचुरल क्लासिफिकेशन है वह किसने दिया था।
तो फर्स्ट ऑप्शन है कैरोलस लीनियस ने, सेकेंड है जॉन हचिंसन ने, एंड थर्ड है बेंथम तथा हुकर ने, एंड लास्ट ऑप्शन है ओसवाल्ड टिप्पो ने। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, बेंथम तथा हुकर नामक साइंटिस्ट ने जो है प्लांट का जो है वो नेचुरल क्लासिफिकेशन प्रस्तुत किया था। कैरोलस लीनियस ने जो है बायोनॉमियल द्विनामकरण पद्धति को जो है दिया था। कैरोलस लीनियस ने जो है बायोनॉमियल नॉमेनक्लेचर नॉमेनक्लेचर क्लेचर इन्होंने जो द्विनामकरण पद्धति दी थी किसने? कैरोलस लीनियस ने। लेकिन प्राकृतिक वर्गीकरण किसने दिया था? तो बेंथम तथा हुकर ने। अगला क्वेश्चन है, बीज प्रकीर्णन की पैरासूट युक्ति पाई जाती है। फर्स्ट है फेबेसी के मटर में, सेकंड है ब्रैसिकेसी के सरसों में, थर्ड है मालवेसी के कपास में, एंड फोर्थ है एस्टरेसी के टेरेस टेरेक्स कम में। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला, एस्टरेसी के टेरेक्सकम जो है इसी में जो है बीज प्रकीर्णन की पैरासूट जो है डिवाइस पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, एलियम सेपा प्याज संबंधित होता है। जो प्याज है वह किस फैमिली से संबंधित है? कुल को इंग्लिश में जो है फैमिली कहते हैं। फैमिली किस फैमिली से संबंधित है? फर्स्ट है सोलेनेसी से, सेकंड है कंपोस्टी से, थर्ड है मालवेसी से, एंड फोर्थ है लिलिएसी से। तो एलियम सेपा प्याज जो है वह लिलिएसी कुल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट ऑप्शन है। सोलेनेसी से जो हो जाएगा मकोय, मकोय जो है सोलेनेसी से आ जाएगा। सोलेनम नाइग्रम, जो सोलेनम नाइग्रम होता है वो मकोई का जो है बॉटनिकल नेम है सोलेनम नाइग्रम, यह जो है सोलेनेसी कुल से संबंधित है। मालवेसी से आपका हो जाएगा कपास, गुड़हल, जो गुड़हल होता है वह जो है मालवेसी कुल से संबंधित है। एंड कंपोस्टी से जो हो जाएगा वह जो हो जाएगा आपका, आपने जो है अर्जेंटम कोनीजॉइड, अर्जेंटम कोनीजॉइड जो होता है कोनीजॉइड वह जो है कंपोस्टी कुल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लैक्टोजेनिक हार्मोन है? पूछा कि निम्न में से कौन एक लैक्टोजेनिक हार्मोन है। फर्स्ट है प्रोलैक्टिन, सेकेंड है ऑक्सीटोसिन, थर्ड है F S H and last है प्रोजेस्टेरॉन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, प्रोलैक्टिन जो है वही लैक्टोजेनिक हार्मोन है। अगला क्वेश्चन है, यूरोपाइजियल ग्रंथि का संबंध है। जो यूरोपाइजियल ग्लैंड है वह किससे रिलेटेड है? फर्स्ट है छिपकली से, सेकेंड है शार्क से, थर्ड है मेढक से एंड लास्ट ऑप्शन है कबूतर से। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला, कबूतर से।
अगला क्वेश्चन है, दांत का कौन सा भाग इनेमल से ढका होता है? जो टीथ होता है टीथ, उसका कौन सा पार्ट जो है इनेमल वाले लेयर से जो है ढका होता है? फर्स्ट है क्राउन, सेकेंड है मूल, थर्ड है डेंटाइन एंड लास्ट है ए सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला क्राउन। जो दांत का शिखर वाला पोर्शन होता है, जो ए वाला पोर्शन है, यही वाला पोर्शन जो है इनेमल से ढका होता है। अगला क्वेश्चन है, न्यूरोजेनिक हृदय पाया जाता है। जो न्यूरोजेनिक हार्ट है वह किसमें प्रेजेंट होता है? फर्स्ट है राज करकट में, सेकेंड है घोंघे में, थर्ड है तिलचट्टा में एंड लास्ट है जोंक में। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, जो तिलचट्टा होता है कॉकरोच, जो कॉकरोच है इस पर जो NEET में बहुत सारे क्वेश्चंस पुटअप किए जाते हैं कॉकरोच के ऊपर। तो जो कॉकरोच होता है उसी में न्यूरोजेनिक हार्ट प्रेजेंट होता है। अगला क्वेश्चन है, परानिस्यंदन अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है। जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की प्रोसेस है वह किसमें होता है? फर्स्ट है बोमेन कैप्सूल में, सेकेंड है समीपस्थ कुंडलित नलिका एंड थर्ड है हेनले लूप में, लास्ट है दूरस्थ कुंडलित नलिका। इसको जो है पीसीटी एंड दूरस्थ कुंडलित नलिका को जो है डीसीटी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, और समीपस्थ कुंडलित नलिका को प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स कहा जाता है। तो जो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की प्रोसेस है वह किसमें होता है? इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला बोमेन कैप्सूल में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रहित होने पर भी द्विगुणन में समर्थ है? ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेन है जिसमें डीएनए नहीं होता है पर फिर भी वह जो है द्विगुणन डुप्लीकेशन, डुप्लीकेशन की प्रोसेस को करता है। जैसे कि एक सेल है, इससे जो डिवाइड होके दो सेल का फॉर्मेशन हो जाए, इसी प्रोसेस को जो डुप्लीकेशन कहते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन है प्लाज्मिड, सेकेंड है माइटोकॉन्ड्रिया, थर्ड है सेंट्रियोल एंड लास्ट है केंद्रक। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला सेंट्रियोल। अगला क्वेश्चन है, वाई गुणसूत्र पर पाए जाने वाले जीन कहलाते हैं। फर्स्ट है होलैंड्रिक जीन, सेकेंड है basic gene, third is a pleiotropic gene and fourth is a polygenic gene. तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला होलैंड्रिक जीन। अगला क्वेश्चन है, यदि एक वर्णांध पुरुष एक सामान्य परंतु इस गुण की वाहक स्त्री से, वाहक का मतलब कैरियर, जो किसी कैरेक्टर को एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ले जाए, एक वाहक स्त्री से विवाह करता है तो संतानों में फर्स्ट फिर से पढ़ लेते हैं। यदि एक वर्णांध पुरुष है जो कि एक सामान्य परंतु स्त्री कैसी है, नॉर्मल है, पर वह जो है वाहक स्त्री से, परंतु इस गुण की वाहक स्त्री से विवाह करता है तो संतानों में फर्स्ट ऑप्शन है सभी नर सामान्य परंतु लड़कियां इस गुण की वाहक होंगी। सेकेंड है सभी नर तथा फिफ्टी परसेंट मादाएं वर्णांध होंगी। एंड लास्ट है सभी मादाएं तथा फिफ्टी परसेंट नर वर्णांध होंगे। डी वाला ऑप्शन है फिफ्टी परसेंट नर तथा फिफ्टी परसेंट मादाएं वर्णांध होंगी। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर जो है डी वाला। जो यहाँ पे एक वर्णांध पुरुष जब एक सामान्य परंतु इस गुण की वाहक स्त्री से विवाह करता है तो उसके संतान जो होते हैं फिफ्टी परसेंट नर तथा फिफ्टी परसेंट मादाएं जो है वर्णांध होती हैं, कलर ब्लाइंडनेस होती हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन जीवित जीवाश्म है? फर्स्ट है ट्राइलोबाइट, सेकेंड है आर्कियोप्टेरिक्स, थर्ड है नॉटिल्स एंड लास्ट ऑप्शन है चीता। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, नॉटिल्स जो है वही एक जीवित जीवाश्म है। जो आर्कियोप्टेरिक्स इसे जो है पक्षी एंड जो सरीसृप, सरीसृप bird, bird and reptiles, reptiles के बीच की जो है कड़ी माना जाता है आर्कियोप्टेरिक्स को। अगला क्वेश्चन है लैमार्कवाद का आधार है। फर्स्ट है योगत्म की उत्तरजीविता का प्रभाव, सेकंड है अंगों के उपयोग एवं अनुपयोग का प्रभाव, थर्ड ऑप्शन है उपापचय का प्रभाव, लास्ट है वातावरण का प्रभाव। तो लैमार्कवाद का मेन जो है सिद्धांत या आधार क्या था यही पूछा यहाँ पे। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, अंगों के उपयोग एवं अनुपयोग का प्रभाव। लैमार्क के अनुसार लैमार्क ने कहा कि आप किसी ऑर्गेन का जितना उपयोग करेंगे तो वह जो है बढ़ता चला जाता है, लेकिन अगर आप किसी ऑर्गेन का उपयोग नहीं करते हैं तो वह जो घट हो जाता है और एक ऐसा टाइम आता है जब वह जो है डिसअपीयर हो जाता है। जो तीन साल या चार साल या दस साल बाद जो जनरेशन आएंगे उसमें वो ऑर्गेन नहीं रहेगा अगर अगर उसका उपयोग हम लोग नहीं करते हैं। अगर करते हैं तो वह ऑर्गेन नेक्स्ट पीढ़ी के जन मतलब जो नेक्स्ट पीढ़ी के चाइल्ड या बच्चे होंगे उनमें प्रेजेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन एनेलिड घोंघों तथा मेढकों पर परजीवी है? फर्स्ट है एकेंथोबडेला, सेकेंड है पोंटोबडेला, थर्ड ब्रैंकिलियन, फोर्थ है ग्लॉसीफोनिया। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, ग्लॉसीफोनिया। अगला क्वेश्चन है तंत्रिका आवेग के संचरण में फर्स्ट ऑप्शन है एन ए पॉजिटिव तंत्रिकाक्ष द्रव एक्सोप्लाज्म के अंदर जाता है, second is N A positive तंत्रिकाक्ष द्रव के बाहर जाता है, थर्ड is के पॉजिटिव तंत्रिकाक्ष द्रव के अंदर जाता है and last is C A two positive तंत्रिकाक्ष द्रव के अंदर जाता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा तो वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, जब तंत्रिका आवेग का संचरण होता है, कंडक्शन होता है, तब एन ए पॉजिटिव आयन जो है वह एक्सोप्लाज्म के अंदर जाते हैं एंड के पॉजिटिव आयन जो है बाहर हो जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है, सीपिया तथा ऑक्टोपस तेज गति से तैरते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है भुजाओं द्वारा, सेकंड है पार्श्व पंखों द्वारा, थर्ड है चुस्कों द्वारा एंड लास्ट है साइफन द्वारा नोदक बल उत्पन्न करके। तो सीपिया तथा ऑक्टोपस जो है तेज गति से इसलिए तैरते हैं, वही जो है साइफन द्वारा अपनी नोदक बल उत्पन्न करके तेजी से दौड़ते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है, एमनियोसेंटेसिस तकनीक का उपयोग किया जाता है विश्लेषण करने में। जो एमनियोसेंटेसिस टेक्निक है उसका उपयोग किसके जो है एनालिसिस में किया जाता है। फर्स्ट है एमनियोट के देह द्रव्यों का, सेकंड है उल्ब का, थर्ड है अमीनो अम्ल का एंड लास्ट है उल्ब द्रव्य का। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला, उल्ब द्रव्य का, जो एमनियोटिक एमनियोटिक फ्लूइड फ्लूइड होता है उसके जो है एनालिसिस में एमनियोसेंटेसिस टेक्निक का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन के की आवश्यकता होती है। फर्स्ट है फाइब्रिनोजन से फाइब्रिन बनने में, सेकेंड is a prothrombin से थ्रोम्बिन बनने में, थर्ड is a prothrombin के संश्लेषण में and last is a haemoglobin के संश्लेषण में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, प्रोथ्रोम्बिन के सिंथेसिस के लिए ही विटामिन के की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है, हृदय का तंत्रिकायन मूलतः होता है। फर्स्ट है हृदय स्पंदन के समारंभन के लिए, सेकंड है हृदय स्पंदन के नियमन के लिए एंड थर्ड है गति प्रेरक के सक्रियण के लिए, लास्ट है एसिटिलकोलिन के मोचन के लिए। तो जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इस क्वेश्चन का वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, हृदय स्पंदन के समारंभन के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस सूक्ष्म जीव को माइक्रो ऑर्गेनिज्म को माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म को पादप जगत का जोकर ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है विषाणु को, सेकंड है वायराइड को, थर्ड है प्रियॉन को एंड लास्ट है माइकोप्लाज्मा को। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, माइकोप्लाज्मा को जो है पादप जगत का जोकर कहा जाता है। माइकोप्लाज्मा की वजह से ही जो है बैगन, अगर पूछा जाए एग्जाम में कि बैगन की लघुपर्ण लघुपर्ण या छोटी पत्ती रोग किसके कारण होता है, तो माइकोप्लाज्मा के कारण ही होता है। इसे जो है इंग्लिश में जो डिसीज है उसको जो है इंग्लिश में little leaf of brinjal, little leaf of brinjal disease किसके कारण होता है, तो माइकोप्लाज्मा के कारण ही होता है। अगला क्वेश्चन है, संयोजी ऊतक में पाया जाने वाला कैंसर है। फर्स्ट है कार्सिनोमा, सेकंड है sarcoma, third is a leukaemia and fourth is a metastasis. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, जो सार्कोमा है वही संयोजी ऊतक कनेक्टिव टिश्यू में पाए जाने वाला कैंसर है।
अगला क्वेश्चन है, अग्नाशय स्रावित करता है, जो पैंक्रियाज है वह क्या सिक्रीट करता है? फर्स्ट है पैंक्रियोजाइमिन एंड थर्ड है एंजियोटेंसिन फर्स्ट, थर्ड है सोमेटोस्टैटिन एंड फोर्थ है एंजियोटेंसिन सेकेंड। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, जो सोमेटोस्टैटिन है उसी को पैंक्रियाज जो है सिक्रीट करता है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम बार क्रिस्टलाइज किया गया विषाणु था। फर्स्ट है इन्फ्लुएंजा का विषाणु, सेकेंड है फूल गोभी का चितेरा विषाणु, थर्ड है तंबाकू का चितेरा विषाणु एंड लास्ट इज टमाटर का चितेरा विषाणु। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, टोमै तंबाकू का चितेरा विषाणु, जो टोबैको मोजे टोबैको का जो मोजेक विषाणु था, मोजेक वायरस था, उसी को सबसे पहले क्रिस्टलाइज किया गया था, जिसे जो W M Stanley W M Stanley नामक साइंटिस्ट ने किया था। अगला क्वेश्चन है, अवायवीय श्वसन द्वारा मांसपेशियां उत्पन्न करती हैं। फर्स्ट ऑप्शन है साइट्रिक अम्ल, सेकेंड इज अ लैक्टिक अम्ल, थर्ड इज अ ऑक्जेलिक अम्ल एंड लास्ट इज अ एसिटिक अम्ल। तो all of you dear student, इस क्वेश्चन का आंसर हमको पता है बट हम नहीं बताएंगे, हम आप लोग से जवाब चाहते हैं कि आप लोग को इसका आंसर क्या लगता है, बट हम बता दे रहे हैं यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, लैक्टिक अम्ल जो है वही अवायु श्वसन द्वारा मांसपेशियाँ उत्पन्न करती हैं। अगला क्वेश्चन है, कैथेराइडिन प्राप्त होता है। फर्स्ट है लाल चींटी से, सेकेंड है गोल घुन से, थर्ड है भृंग से एंड लास्ट है मधुमक्खी से। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, भृंग से। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा वन्य जीव अभ्यारण्य प्रसिद्ध है। जो काजीरंगा वन्य जीव अभ्यारण्य सेंचुरी है वह किसके लिए प्रसिद्ध है? फर्स्ट है, फर्स्ट ऑप्शन है बाघ के लिए, सेकंड है कस्तूरी मृग के लिए एंड थर्ड है हाथी के लिए, लास्ट है गैंडा के लिए। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वह आप सभी बताइएगा कमेंट करके कि इसका क्या करेक्ट ऑप्शन होगा। हमको पता है कि इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, बट हम आप लोग के जवाब चाहते हैं, इसलिए आप लोग इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन होगा, जो ट्रू आंसर होगा, आप लोग उसको कमेंट में ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें। तो अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो please like and subscribe my channel. All of you dear student, जुड़े रहिए हमारे चैनल MEDICAL PULSE NEET के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में next update and next questions के साथ।